राधे राधे, कैसे हो आप सभी? सेबी का सर्कुलर आ चुका है जिसमें उन्होंने सिक्स एफ एन ओ के नए रूल्स लागू कर दिए। तो आज हम बात करते हैं उन छह रूल्स के बारे में कि ये छह रूल क्या लागू किए गए हैं, इन रूल्स का किन के ऊपर क्या इफेक्ट पड़ने वाला है। मैं one by one step by step सारे रूल्स डिस्कस करूंगा आपसे और उन रूल्स का किन लोगों के ऊपर इंपैक्ट पड़ने वाला है, कितना पड़ने वाला है, ऑप्शन बायर्स को क्या करना पड़ेगा, सेलर्स के लिए क्या होने वाला है, सब कुछ आपको वीडियो मिल जाएगा। तो आपके मन में इन रूल्स के रिगार्डिंग जितने भी डाउट चल रहे होंगे ना, वो इस वीडियो को देख लेना पूरा एंड तक बिना स्किप किए हुए, आपके सारे डाउट्स क्लियर हो जाएंगे। सो ये मैंने सर्कुलर ओपन कर ली है, आप देख रहे होंगे कि सेबी का जो सर्कुलर है वो आपके पास में एक अक्टूबर को रिलीज हुआ है। हम चलते हैं पॉइंट्स के ऊपर और वन बाय वन बात करते हैं। सबसे पहला पॉइंट क्या है कि upfront collection of option premium from option buyers, मतलब ऑप्शन बायर से जो भी वो ऑप्शन में काम करने वाले हैं ना, उसका जो कलेक्शन है, अपफ्रंट कलेक्शन होगा प्रीमियम्स का। इस रूल का ज़्यादा इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है ऑप्शन बायर्स के ऊपर, क्योंकि जो काफ़ी ब्रोकर्स ऐसे हैं जो पहले ही इस रूल को फॉलो कर रहे थे, वो ऑप्शन जो भी बाय करते हैं उसका प्रीमियम जो है पूरा पहले ले लेते हैं, वो मार्जिन पे काम करते नहीं थे, तो उसका इंपैक्ट इस पर खास नहीं पड़ने वाला है। और यहाँ इन्होंने मेंशन भी किया है क्लियरली कि ये रूल जो है वो आपके पास में एक फरवरी से लागू होगा, एक फरवरी 2025 से ये रूल लागू होगा, उससे पहले ये रूल लागू नहीं होगा। ये पॉइंट ध्यान रखना। अब चलते हैं सेकंड रूल के ऊपर। सेकंड रूल क्या बोलता है? Removal of calendar spread treatment on the expiry day. मतलब एक्सपायरी डे के ऊपर कैलेंडर स्प्रेड जो है वो अब नहीं बना पाओगे। अब आप में से काफ़ी लोग हैं जो जानते नहीं है कि कैलेंडर स्प्रेड होता क्या है, तो मैं डिटेल में नहीं जाऊंगा, आपको बेसिक जानकारी देता हूं। कैलेंडर स्प्रेड क्या होता है, उसके अंदर हम क्या करते हैं कि हम जो क्लोज की हमारे पास की एक्सपायरी होती है ना, उसका ऑप्शन सेल कर देते हैं और दूर की एक्सपायरी का ऑप्शन बाय कर लेते हैं। फॉर एग्जांपल की बात करें, अगर वीकली की बात करें हम, तो हम जो करंट वीक चल रहा है उसकी जो एक्सपायरी है उसका ऑप्शन सेल करके अगले वीक की एक्सपायरी का ऑप्शन बाय कर लेते हैं। तो इससे क्या होता है कि हमारा जो मार्जिन यूज होता है ना वो कम हो जाता है। मतलब अगर आज किसी ऑप्शन की एक्सपायरी है तो आप उसको आज सेल करके अगले वीक की जो बाय करके कैलेंडर बनाते हो ना, वो अब नहीं बना पाओगे। कोई कोई ऑप्शन ऐसा है जिसकी एक्सपायरी आज नहीं है तो आप उसके ऊपर कैलेंडर स्प्रेड बना सकते हो, या फिर अगर आपने कोई कैलेंडर स्प्रेड बनाया हुआ है और उसकी एक्सपायरी आ गई है तो उस एक्सपायरी वाले दिन के ऊपर आपका वो कैलेंडर स्प्रेड जो है उसका मार्जिन काम नहीं करेगा। ये बात ध्यान रखना। ये देखिए इन्होंने यहाँ पे एक्सप्लेन भी किया अच्छे से कि मान लेते हैं कि करंट मंथ जो है उसकी एक्सपायरी 29 तारीख की है, उसके अगले मंथ की एक्सपायरी जो है वो 30 तारीख की है और उसके अगले मंथ की एक्सपायरी जो है 31 तारीख की है। तो अगर आपने कैलेंडर स्प्रेड बना रखा है करंट मंथ को लेके और उसके अगले मंथ को लेके, तो आपका वो स्प्रेड आराम से काम करता रहेगा, आपका वो कम मार्जिन में काम होता रहेगा। बट जब 29 तारीख आएगी ना, 29 तारीख जब आपकी आएगी उस दिन आपका वो स्प्रेड काम नहीं करेगा। आपने क्या किया होगा, आपने 29 तारीख जो होगा उसकी एक्सपायरी का सेल कर रखा होगा और उसके अगले मंथ की एक्सपायरी का आपने बाय किया होगा। यही करते हैं कैलेंडर स्प्रेड में, यही होता है कि आप जो नज़दीक की एक्सपायरी है उसको सेल करते हो और जो दूर की एक्सपायरी उसको बाय कर लेते हो। तो अगर 29 तारीख जिस दिन आएगी ना, 29 तारीख को एक्सपायरी डे के ऊपर आपने जो सेल किया होगा ना, आपका वो कैलेंडर स्प्रेड काम नहीं करेगा, आपको उस सेल वाली वैल्यू का पूरा जो मार्जिन है उसको देना पड़ेगा। तो I hope आपको पॉइंट क्लियर हो गया होगा कि कैलेंडर स्प्रेड जो है वो एक्सपायरी जिस दिन होगी उस दिन वो काम नहीं करेगा। यहाँ पे मेंशन किया गया कि जो रूल है ये, ये आपके पास 1 फरवरी 2025 से लागू होगा। 1 फरवरी के बाद 2025 के बाद से आपका ये कैलेंडर स्प्रेड का रिमूवल का रूल है एक्सपायरी के ऊपर वो लागू होने वाला है। अब चलते हैं अगले रूल की तरफ। नेक्स्ट रूल क्या बोलता है, intraday monitoring of position limits. मतलब अभी तक क्या होता था कि आपके दिन खत्म होने के बाद में आपकी पोजीशन ट्रैक होती थी कि आपके पास कितना मार्जिन पड़ा है, आपका मार्जिन नेगेटिव में तो नहीं चला गया है। बट अब ऐसा नहीं होगा। अब सेबी ने मेंशन किया है कि हम दिन के अंदर ट्रेडिंग टाइम के अंदर भी चार बार, कम से कम चार बार, minimum 4 position snapshots trading time के अंदर भी 4 बार हम कम से कम आपके पोजीशंस का स्नैप स्क्रीनशॉट लेंगे, एक पिक्चर लेंगे उसकी और चेक करेंगे कि आपका जो मार्जिन है और सब कुछ है, पोजीशन है, वो कंट्रोल में है कि नहीं है। सो ये रूल एक और इंप्लीमेंट किया गया है। हालांकि इस रूल का खास इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है, बट ठीक है, आपको पता होना चाहिए इस बारे में भी कि अब आपके डे टाइम के अंदर भी आपकी पोजीशन को ट्रैक किया जाएगा। और ये रूल जो है वो आपके पास अप्रैल 1 2025 से लागू होगा। 1 अप्रैल 2025 से रूल लागू होने वाला है, तो ये पॉइंट है। नेक्स्ट वन इज जो काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, जिसका सभी को डर लग रहा है, जिसकी चर्चा काफ़ी चल रही है, क्या? Contract size for index derivatives. मतलब डेरिवेटिव्स का जो ऑप्शंस और फ्यूचर्स का जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है वो बढ़ा दिया गया है। कॉन्ट्रैक्ट साइज क्या होता है वो समझ लो, एक लोट की वैल्यू बेसिकली। मान लेते हैं निफ्टी 50 का लोट है वो, उसमें 25 शेयर है अभी मान लेते हैं, और उसका जो प्राइस है अभी चल रहा है मान लेते हैं 25,000 के आसपास चल रहा है, तो उसकी जो वैल्यू बन गई ना वो बन गई आपके पास में 6,25,000 की। ठीक है, तो ये होता है कॉन्ट्रैक्ट साइज। तो अभी तक क्या था, कोई भी ऑप्शंस हो या फ्यूचर हो या ऑप्शन हो, उसकी जो कॉन्ट्रैक्ट साइज था वो आपके पास में 5 लाख से लेके 10 लाख के बीच का था, अभी तक की बात करूं तो मैं। बट अब ये रूल चेंज कर दिया गया है, अब आपके पास कॉन्ट्रैक्ट साइज जो है वो मिनिमम 15 लाख का कर दिया गया है। अब कॉन्ट्रैक्ट साइज 15 लाख से लेके 20 लाख के करीब का बनेगा, मिनिमम 15 लाख का होना चाहिए।
पर ध्यान रखना, यहाँ पे एक ट्विस्ट है। ये रूल जो है ओनली फॉर इंडेक्स डेरिवेटिव पे लगाया गया है, मतलब ओनली फॉर इंडेक्सेस के ऑप्शन फ्यूचर पे लगाया गया है। स्टॉक के एफएनओ के अंदर, स्टॉक के फ्यूचर ऑप्शन पे इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। अगर आप लोग स्टॉक्स के अंदर फ्यूचर ऑप्शन करते हो तो आपका इस पे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, उसका साइज वैसा ही रहने वाला है। ओनली निफ्टी 50, बैंक निफ्टी, निफ्टी फिन, ये सब जो इंडेक्सेस वाले है ना एफएनओ, इनके ऊपर इंपैक्ट पड़ने वाला है। तो जो लोग इंडेक्सेस के अंदर एफएनओ करते हैं उनके लिए दिक्कत होने वाली है इस रूल के बाद में। क्यों? ये रूल जो है वो ऑप्शन बायर के लिए भी दिक्कत वाला काम है, ऑप्शन सेलर के दिक्कत का काम है। मैं आपको एक्सप्लेन करता हूं कि इस रूल का बायर्स और सेलर्स दोनों के ऊपर कैसे इंपैक्ट पड़ने वाला है, ध्यान समझना। हम मान लेते हैं कि निफ्टी 50 का एक कॉन्ट्रैक्ट है जिसका अभी की बात करूं तो उसका जो साइज है वो 25 क्वांटिटी का साइज है और उसका प्राइस चल रहा है 25,000 के आसपास का, ठीक है। तो ये अभी बनती है वैल्यू 6,25,000 की, तो ये इसका कॉन्ट्रैक्ट अभी साइज चलता है। अब मान लेते हैं कि आपने कोई ऑप्शन बाइंग किया है जिसका प्रीमियम चल रहा है 100 रुपए का, ठीक है। तो आपको अभी बाइंग के अंदर मोटा मोटा मान लेते हैं 2500 के करीब प्रीमियम पे करना पड़ेगा, ठीक है, बाइंग की बात करें तो। और वहीं सेलिंग की बात करें तो सेलिंग के अंदर आपका 1 लाख के आसपास का आपको मार्जिन देना पड़ेगा इस ऑप्शन के अंदर काम करने के लिए। इतना क्लियर है। अब क्या होगा, अब आपका मिनिमम कॉन्ट्रैक्ट साइज जो है 15 लाख का कर दिया गया है, मतलब मोटा मोटा ये जो वैल्यू है ये 2.5 से 3 गुना हो जाएगी। जो अभी 25 शेयर में काम हो रहा था निफ्टी 50 के एक लोट के अंदर, वो अब बढ़कर आपके पास में 60 से लेके 80 के आसपास क्वांटिटी हो जाएगी। इससे आपका जो ये प्रीमियम है जो बायर्स को देना पड़ रहा था वो भी आपके पास में 2.5-3 गुना हो जाएगा, और जो आपका मार्जिन लग रहा था 1 लाख के आसपास का वो भी आपके पास में 2.5 से 3 गुना मार्जिन बढ़ जाएगा। समझ पा रहे हैं? मतलब जो भी इंडेक्स ऑप्शंस में या फ्यूचर्स में काम करते थे उनका आप जो मार्जिन है, जो ऑप्शन सेलिंग करते थे उनका, और जो बायर्स थे ऑप्शन बाइंग करते थे उनका जो प्रीमियम पे करते थे वो, वो अमाउंट जो है वो डबल ट्रिपल होने वाली है, 2.5-3 गुना होने वाली है। तो इससे उनको फंड अब और अरेंज करना पड़ेगा, उनको फंड एक्स्ट्रा देना पड़ेगा उसी ऑप्शन में काम करने के लिए। जिनके पास बिग फंड साइज है उन्हें इससे कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। क्यों? जहां पहले वो 10 लोट में काम करके 25 पर लोट में काम करते थे, मतलब 250 क्वांटिटी में काम करते थे, अब वो क्या करेंगे, 3 या 4 लोट में काम कर लेंगे और पर लोट के अंदर 70-80 आपके क्वांटिटी होगी, तो घूम फिर के उनकी बात पड़ने वाली है। आपका मार्जिन इंक्रीज हो रहा है बट आपका लोट के अंदर क्वांटिटी भी इंक्रीज हो रही है ना, तो घूम फिर के जिनके पास फंड अच्छा खासा है, बड़ा फंड साइज है, वो लोग इंडेक्स में काम करते थे तो उन्हें दिक्कत नहीं पड़ने वाली है। वो पहले मल्टीपल लोड्स करते थे, अब उनके लोड्स की वैल्यू कम हो जाएगी, बट ओवरऑल जो क्वांटिटी है वो सेम रहने वाली है। बट जो लोग कम फंड साइज का काम करते थे, चाहे वो ऑप्शन बायर हो चाहे सेलर हो, उन्हें अब दिक्कत पड़ने वाली है, वो अब इंडेक्स के अंदर काम नहीं कर पाएंगे, उनका फंड साइज कम है। तो सो ये रूल का एक बड़ा इंपैक्ट पड़ने वाला है, बट मैं अगेन रिपीट कर रहा हूँ, इस रूल का इंपैक्ट जो है खाली उन लोगों को पड़ेगा जो इंडेक्सेस में काम करते थे। तो अगर आप स्टॉक ऑप्शंस या स्टॉक फ्यूचर में काम करते हो तो आपका इस रूल से कोई दिक्कत नहीं होगा। और ये रूल जो है वो एप्लीकेबल होगा 20 नवंबर के बाद से। 20 नवंबर के बाद से आपके पास में ये रूल आपके एप्लीकेबल हो जाएगा, तो ये बात ध्यान रखना। नेक्स्ट जो बहुत बड़ा बदलाव हुआ है वो क्या है, rationalisation of weekly index derivative products. मतलब वीकली इंडेक्स जो भी होते थे ना, वीकली एक्सपायर होती थी, वो अब बंद हो जाएगी। ये रूल क्या बोलता है कि एनएसई और बीएसई दोनों एक्सचेंज के अंदर, एनएसई और बीएसई दोनों एक्सचेंज के अंदर आपको खाली एक इंडेक्स फिक्स करना पड़ेगा जिसकी आपके पास वीकली एक्सपायरी होगी, उसके अलावा बाकी सभी इंडेक्सेस की वीकली एक्सपायरी बंद हो जाएगी। मतलब मान लेते हैं कि एनएसई के अंदर आपके पास में निफ्टी 50 है, बैंक निफ्टी है, फिन निफ्टी है और भी काफ़ी सारे हैं, तो इन सब के अंदर आपको एक इंडेक्स चूज करके उसी की वीकली एक्सपायरी होगी, बाकी सभी की वीकली एक्सपायरी बंद हो जाएगी, आपको उसकी मंथली एक्सपायरी करनी पड़ेगी। और सेम ऐसे ही बीएसई के अंदर भी ओनली फॉर वन इंडेक्स के लिए आपके पास वीकली एक्सपायरी होगी, बाकी सभी के लिए आपकी वीकली एक्सपायरी बंद हो जाएगी, आपको उसके लिए मंथली एक्सपायरी जाना पड़ेगा। अब समझते हैं इसका इंपैक्ट क्या होने वाला है। देखिए प्रीमियम क्या डिपेंड करता है, प्रीमियम डिपेंड करता है टाइम के ऊपर। अगर एक्सपायरी पास है ना उसका प्रीमियम कम होगा, एक्सपायरी दूर है तो उसका प्रीमियम ज़्यादा होगा। फॉर एग्जाम्पल के लिए अगर वीकली एक्सपायरी होती थी ना तो आपको कम प्रीमियम में आप काम करते थे, बट अब वीकली एक्सपायरी बंद हो गई है, आपका एक्सपायरी मंथली हो गई है, तो आपको ऑप्शंस में काम करने के लिए प्रीमियम हाई पे करना पड़ेगा। क्यों? वीकली एक्सपायरी है नहीं है, एक्सपायरी दूर की हो गई है, तो आपको हाई प्रीमियम पे करना पड़ेगा, जिससे आपका जो कॉस्ट है उसके ऊपर, जो लोग कम फंड से ऑप्शन बाइंग करते थे अब वो लोग ऑप्शन बाइंग कम फंड से नहीं कर पाएंगे, उनको हाई फंड का यूज करना होगा ऑप्शन बाइंग के लिए। आप चेक कर लेना, एक नेक्स्ट वीक का ऑप्शन चेक कर लेना और एक मंथली एक्सपायरी का ऑप्शन चेक कर लेना, आपको दोनों के प्राइस में अंतर दिख जाएगा। जो नेक्स्ट वीक का ऑप्शन होगा उसका प्रीमियम कम होगा और जो मंथली एक्सपायरी का ऑप्शन होगा उसका प्रीमियम हाई होगा, ये चेक कर लेना आप। और ये रूल जो है वो आपके पास 20 नवंबर से लागू होने वाला है। नेक्स्ट और लास्ट रूल जो है वो ये बता रहा है increase in tail risk coverage of the day of expiry options. मतलब ऑप्शन की जब एक्सपायरी होगी उस दिन जो है मार्जिन जो है वो एक्स्ट्रा मांगा जाएगा। वो कितना मांगा जाएगा? 2% ऑफ शॉर्ट ऑप्शन कॉन्ट्रैक्ट। इस रूल को ओनली जो लोग ऑप्शन सेलिंग करते हैं उन पर लागू किया जाएगा। इस रूल का फ्यूचर्स के ऊपर कोई इंपैक्ट नहीं होगा, फ्यूचर्स के लिए रूल नहीं है। और ये रूल जो है वो ऑप्शन बायर्स के लिए भी नहीं है, ओनली फॉर ऑप्शन सेलिंग जो करते हैं उनके लिए रूल है कि अगर वो एक्सपायरी वाले दिन तक उस ऑप्शन को लेके जाते हैं तो एक्सपायरी वाले दिन के अंदर उनका 2% का उनसे एक्स्ट्रा मार्जिन लिया जाएगा।
हालांकि एक्सपायरी वाले दिन के अंदर मार्जिन वैसे भी इंक्रीज हो जाता है, बट अब उस अमाउंट का दो परसेंट और आपको एक्स्ट्रा मार्जिन पे करना पड़ेगा, ये पॉइंट ध्यान रखना। तो ये रूल का इंपैक्ट किन लोगों को होने वाला है? उन लोगों को ज़्यादा होगा जो लोग या तो एक्सपायरी तक ट्रेड लेके जाते हैं, जो लोग पहले ही ट्रेड कट कर देते हैं उन्हें इसका इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। जो लोग एक्सपायरी वाले दिन तक ट्रेड लेके जाते हैं और एक्सपायरी वाले दिन ट्रेड कट करते हैं उनको इसका इंपैक्ट पड़ने वाला है। और दूसरे कौन से लोग? जो लोग बड़े साइज से, बड़े लोड से काम करते हैं और एक्सपायरी तक अपने ट्रेड को लेके जाते हैं, उनको इससे इंपैक्ट पड़ने वाला है। आपके पास में बीस नवंबर को लागू हो जाएगा, बीस नवंबर से ये रूल आपके पास में एप्लीकेबल हो जाएगा। बस ध्यान रखना ये रूल जो है वो ओनली फॉर ऑप्शन सेलिंग पे काम होगा और ओनली फॉर एक्सपायरी डे पे काम होने वाला है। अगले मंथ की एक्सपायरी या नेक्स्ट वीक की एक्सपायरी पे काम नहीं होगा, जिस दिन एक्सपायरी है उस दिन ये रूल लागू होगा। आगे चलने से पहले अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लेना। मेरे चैनल के ऊपर आपको सभी ipo के रिव्यूज़, Stockmarket के इंपॉर्टेंट अपडेट्स, कॉर्पोरेट एक्शन की जानकारी, split, bonus, right issue, OFS, buyback, इन सब की जानकारी मिलती रहती है। तो अगर आप Stockmarket के अंदर एक्टिवली काम करते हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके अभी के अभी बेल आइकन हिट कर लेना। सो पूरी समरी देख लेते हैं। फर्स्ट रूल जो है ऑप्शन प्रीमियम का बायर्स के लिए वो एक फरवरी से लागू होने वाला है, ध्यान रखना। सेकंड रूल जो है, जो कैलेंडर स्प्रेड है बनाते हैं लोग, वो एक्सपायरी पे अब वो काम नहीं करेगा। जिस ऑप्शन की एक्सपायरी होगी उस दिन आप कैलेंडर स्प्रेड नहीं बना पाओगे। तो ये रूल भी एक फरवरी से लागू होने वाला है। थर्ड रूल क्या है कि इंट्राडे के अंदर मतलब आपकी पोजीशंस को मॉनिटर किया जाएगा। पर डे के अंदर मिनिमम चार बार आपकी पोजीशन के स्क्रीनशॉट लिए जाएंगे और चेक किया जाएगा कि आपका मार्जिन जो है, पोजीशन जो है लिमिट में है कि नहीं है। तो ये रूल जो है ये भी आपके पास में एक अप्रैल दो हज़ार पच्चीस से लागू होने वाला है। अगले जो चार तीन मेन रूल है, जिसमें फोर्थ रूल क्या बोलता है, contract size for index derivative, मतलब इंडेक्स जो है उसके ऑप्शंस और फ्यूचर्स के जो कॉन्ट्रैक्ट साइज है वो आपके पास में जो पहले पाँच दस लाख का था वो अब पंद्रह से बीस लाख कर दिया गया है। बस ध्यान रखना ये ओनली फॉर इंडेक्स में किया गया है, स्टॉक्स के फ्यूचर ऑप्शन में इसका कोई इंपैक्ट नहीं पड़ने वाला है। और ये रूल जो है वो बीस नवंबर से लागू हो जाएगा। फिफ्थ रूल क्या बोलता है कि आपके जो वीकली इंडेक्स के डेरिवेटिव है, वीकली एक्सपायरी जो है इंडेक्सेस के अंदर वो बंद कर दी गई है। ओनली एनएससी और बीएसई में खाली एक आपको चूज करना पड़ेगा कि आपको एक किसकी एक्सपायरी को वीकली करना है, उसके अलावा बाकी सभी की एक्सपायरी वीकली बंद हो जाएगी, आपकी एक्सपायरी मंथली रहने वाली है। तो ये रूल जो है वो आपके पास में बीस नवंबर से लागू होने वाला है। और सिक्स जो लास्ट रूल है वो क्या बोलता है कि टू परसेंट का आपका मार्जिन इंक्रीज कर दिया जाएगा ऑप्शन सेलिंग के अंदर। कब होगा? ओनली फॉर एक्सपायरी डे के ऊपर। ये रूल जो है ये रूल आपके पास बीस नवंबर से इंपैक्ट करने वाला है। सो मोटा मोटा ये बात है कि जो भी लोग स्टॉक्स के अंदर एफएनओ करते हैं ना, उन्हें इन रूल से कोई खास दिक्कत नहीं होगी।
क्योंकि सारे रूल्स जो है वो मेनली फोकस किए गए इंडेक्सेस के ऊपर, इंडेक्स एफएनओ के ऊपर। स्टॉक्स एफएनओ के ऊपर कोई रूल लागू नहीं हो रहा है, तो उन्हें कोई खास इशू नहीं होगा, ठीक है, उनकी ट्रेड सिस्टम चलती रहेगी। बट हाँ, जो लोग इंडेक्स के अंदर, निफ्टी फिफ्टी के अंदर, बैंक निफ्टी में, निफ्टी फिन में, इन सब इंडेक्सेस वाले में काम करते हैं ना, उन्हें इन रूल्स का काफ़ी अच्छा इंपैक्ट होने वाला है, चाहे वो बायर्स हो चाहे सेलर्स हो। बायर्स के लिए उनको प्रीमियम ज़्यादा पे करना पड़ेगा पड़ेगा। जो काम आप दस हज़ार में कर रहे थे अभी तक ऑप्शन बाइंग का, वो आपको पच्चीस तीस हज़ार में करना पड़ेगा। और सेम ऐसे ही ऑप्शन जो सेलिंग करते थे उनको अब मार्जिन ज़्यादा देना पड़ेगा। तो आइए अब आपको इन छह रूल्स के बारे में प्रॉपरली जानकारी मिल चुकी होगी। अब आप लोगों की क्वेरी चल रही है कि क्या थर्सडे को मार्केट में क्रैश आएगा, क्या इन रूल्स के कारण जो ये नए रूल आया है इससे मार्केट में इंपैक्ट आएगा। देखिए, ये रूल्स जो है ना, ये कोई नए रूल नहीं है। इन सब रूल्स के बारे में चर्चा पहले हो चुकी थी। जुलाई के अंदर ही सेबी का सर्कुलर आ गया था, जहां पे सेबी ने साफ क्लियरली मेंशन किया था कि हम इन सात रूल सात रूल के ऊपर विचार कर रहे हैं, ये सात रूल के ऊपर हम बात कर रहे हैं, ये सात रूल कभी भी हम लागू कर सकते हैं। तो ये होना था, ये पहले से क्लियर था कि ऐसा होने वाला है। तो उन सात में से छह रूल को लागू कर दिया गया है, एक रूल को छोड़ दिया गया है। तो इन रूल्स का Stockmarket के ऊपर काफ़ी बड़ा इंपैक्ट नहीं होने वाला है। बट हाँ, इंपैक्ट किसका हो सकता है? जो अभी ईरान इसराइल की वॉर चल रही है। मैंने अभी न्यूज़ देखी थी कि कुछ 400 मिसाइल्स जो है वो ईरान ने इसराइल पे लगा दी है, छोड़ दी है। हालांकि इसराइल की तरफ से ये स्टेटमेंट आ चुका है कि इतना कोई खास इंपैक्ट नहीं हुआ है, बट फिर भी जो ये वॉर चल रही है ना, उसका इंपैक्ट जरूर पड़ सकता है मार्केट के ऊपर। डाउन जा सकती है मार्केट, बट वो डाउन जाती है तो वो आपके लिए मौका है इन्वेस्टमेंट करने का, अच्छे स्टॉक्स के अंदर एंट्री बनाने का, क्योंकि जो इंपैक्ट है वो सडन इंपैक्ट होगा विद इन शॉर्ट टाइम के अंदर, शायद सेम डे के अंदर भी हो सकता है या कुछ दिनों के अंदर हो सकता है, विद इन वन वीक के अंदर हो सकता है, वो इंपैक्ट वापस से ऊपर आ जाएगा। अगर वॉर का इंपैक्ट भी होगा ना, तो वो भी इंपैक्ट जो है वो शॉर्ट टाइम के अंदर होगा, लॉन्ग टाइम में नहीं रहने वाला है। दो तीन दिन चार दिन के अंदर आपका वापस से इंपैक्ट आ जाएगा। तो अगर आपके पास आपको मार्केट में करेक्शन मिलती है थर्सडे को, तो वो आपके लिए एक मौका बनता है अच्छे स्टॉक्स को राइट प्राइस से पिक करने का। बाकी मर्जी आपकी, मेरा समझाना फर्ज था। बस ध्यान रखना, गिरावट को देखकर पैनिक मत करना। फिर भी आपके मन में कुछ भी क्वेरी चल रही हो, कुछ भी डाउट चल रहा हो, तो आप नीचे कमेंट कर सकते हैं। कमेंट सेक्शन आपके लिए हमेशा ओपन है। मैं हर एक क्वेरी का सोल्व करने की पूरी कोशिश करूंगा। टेलीग्राम और व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर लेना, न्यूज़ ग्रुप है, फ्री ऑफ कॉस्ट है, वहां पे आपको हर एक चीज़ की अपडेट मिलती रहती है। स्टॉक्स की न्यूज़, ipo के जीएमपी, सब्सक्रिप्शन की जानकारी और भी काफ़ी कुछ वहाँ पे आपको जानकारी मिलती रहती है। तो अगर आपने अभी तक उन ग्रुप को ज्वाइन नहीं करा, ज्वाइन कर लेना, उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मेंशन कर रहा हूँ, फ्री ऑफ कॉस्ट है।
चैनल सब्सक्राइब करके बेल आइकन आपने कर लिया होगा। वीडियो को लाइक एंड शेयर जरूर कर देना ताकि जो इन्फॉर्मेशन जो है, ये छह रूल्स जो है उनके बारे में सबको क्लियर हो जाए। सबके माइंड में ये क्लियर होना जरूरी है कि इन रूल्स का किन लोगों पे कितना इंपैक्ट होने वाला है और किन किन लोगों के ऊपर इन रूल्स का इंपैक्ट नहीं होने वाला है। तो ये जानकारी सभी को टाइम से मिल जानी चाहिए। सो करते वीडियो का पैकअप, मिलते हैं आपसे अगली वीडियो में किसी और इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए। Thank you so much.